नमस्कार दोस्तों, मैं अमित सिंह झूम टीवी के साथ आप तमाम दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और आज हम आए हुए हैं औरंगाबाद जिले के गोह प्रखंड के एक बहुत ही प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान में, जहां से बहुत ज़्यादा से ज़्यादा नवयुवकों को नौकरी के लिए मार्ग प्रशस्त किए जाते हैं और यहां पर हजारों हजार की संख्या में छात्र एवं छात्राएं शिक्षण से संबंधित कार्यों का निष्पादन करते हैं। और आज मैं मिलाने वाला हूं यहाँ के कोचिंग के संचालक महोदय से और यहाँ के शिक्षकों से हम लोग बात करेंगे, यहाँ के बच्चों से भी बात करेंगे कि क्या है इनकी सफलता का राज और इस राज को आप सभी के सामने उजागर करने का प्रयास करेंगे। तो आइए चलते हैं, हम लोग मिलते हैं यहाँ के छात्र छात्राओं से, जिसका यहाँ के जो कोचिंग सेंटर है इसका नाम है grade up classes और यह गोह प्रखंड के प्रखंड क्षेत्र में ही, प्रखंड मार्केट में ही यहाँ पे संचालित है। और ये बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे छात्र एवं छात्राएं विभिन्न प्रकार की नौकरियों जैसे ग्रुप डी, रेलवे और इत्यादि बहुत सारी केंद्रीय और राज्य स्तरीय जितनी भी नौकरियां हैं उसमें ये सफलता हासिल कर चुके हैं। और यहाँ पर एक ये गोह का सबसे नंबर वन संस्थान के रूप में जाना जाता है। तो हम लोग चलते हैं, अभी हम लोग शिक्षकों से बात करेंगे, यहाँ के बच्चों से बात करेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
अ, कैसे हैं सर?
बढ़िया है सर।
जैसा कि मैंने सुना है कि गोह प्रखंड, औरंगाबाद जिले का गोह प्रखंड का ये सबसे प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान है और यहाँ पे हजारों हजारों की संख्या में यहाँ पे छात्र एवं छात्राएं शिक्षण कार्य करते हैं और आपके द्वारा इन लोगों को बहुत ही ज़्यादा सफलता भी हासिल हुई है।
जी जी।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपने कोचिंग सेंटर के बारे में हमको अवगत कराएं।
जी, ये कोचिंग सेंटर है grade up classes GOH.
जी।
जी, ये आपका यहाँ पे सारी चीज़ का तैयारी होता है आपका, ये आपका रेलवे, दरोगा, बीपीएससी टीचर का और आपका बहुत सी वैकेंसी जो आती है उसका सभी का तैयारी कराया जाता है यहाँ पे।
चलिए, तो सबसे पहले सर मैं थोड़ा सा जानना चाहूँगा, कोचिंग संचालक संचालक के रूप में सर आप ही हैं?
जी जी।
सर आपका नाम बताना चाहेंगे थोड़ा सा?
अरुण कुमार।
अरुण कुमार सर। सर मैंने सुना है कि यहाँ से बहुत सारे बच्चे जो है रेलवे ग्रुप डी या रेलवे के जो है पुलिस, बिहार पुलिस या अन्य पुलिस के पदों के लिए यहाँ से एलिजिबल हो रहे हैं और आपके द्वारा बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है यहाँ पे सफलता हासिल कर रहे हैं।
जी।
लेकिन कहीं ना कहीं एक और है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शिक्षा विभाग के द्वारा श्रीमान के के पाठक सचिव महोदय के द्वारा जो है एक आदेश जारी किया गया है कि कोचिंग संस्थानों को स्कूल टाइमिंग के आधार पर ही चलाया जाए, तो क्या ऐसा उसका पालन आपके द्वारा किया जा रहा है अथवा नहीं?
जी। जी। जी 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 बिल्कुल, उनका पालन करते हैं। उनके पालन को देखते हुए मतलब ए, आप ए, जो टेन प्लस टू का जो यहाँ पे क्लास चलता है वो, ए, समय से पहले नौ बजे से पहले छोड़ देते हैं।
अच्छा अच्छा, मतलब टेन प्लस टू का भी क्लासेस यहाँ पर रन कर रहे हैं।
जी जी हाँ, यहाँ पे टेन प्लस टू का भी। और उनके
अच्छा, तो अभी अभी मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत सारे छात्र एवं छात्राएं हैं और कैमरामैन से चाहेंगे कि थोड़ा दिखाने का प्रयास करें। यहाँ पे बहुत सारे छात्र एवं छात्राएं हैं।
जी।
यह जो है किस चीज का अभी क्लास यहाँ पे हो रहा है?
जी, यहाँ पे अभी क्लास जनरल तैयारी का चल रहा है। अब यहाँ पे बिहार एसएससी का सेट प्रैक्टिस साथ में क्लास भी चलता है और आपका दे यूपी पुलिस का भी चल रहा है यहाँ पे आपका।
जी जी।
जी, और आपका यहाँ पे बिहार पुलिस का भी चल रहा है।
ओ चलिए, बहुत अच्छा लगा सर आपसे मिलके और हम छात्र छात्राओं से भी चर्चा करेंगे इस बारे में और उनसे भी कुछ सवाल पूछना चाहेंगे, क्योंकि देखिए पूछने का तो वो नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि मेरी उत्सुकता है कि हाँ उन बच्चों से भी मैं जानने की कोशिश करूं कि आपके द्वारा पढ़ाया गया वो जो ज्ञान है वह ज्ञान उन तक कहाँ तक पहुंचता है, क्या वो लोग जो है उस चीज में सफल हो पाते हैं या नहीं, इस चीज को जानने का प्रयास करेंगे।
जी।
तो सबसे पहले चाहेंगे कि कोई छात्र इधर थोड़ा पॉज करें। हम जानना चाहेंगे यहाँ के छात्रों एवं छात्राओं से और आइए देखते हैं। हाँ, इधर हाँ खड़े हों आप, क्या नाम हुआ आपका?
खुशबू गुप्ता।
कहाँ से आते हैं?
गो से आते हैं।
अच्छा, गोह से आते हैं। ये कोचिंग संस्थान, जिस कोचिंग संस्थान में आप सभी आप यहाँ पे आ रही हैं, कैसा लगता है सर के द्वारा पढ़ाया?
बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर और हमें लग, ऐसा लगता है कि यहाँ के सिवा मतलब हमें कहीं अच्छा नहीं पढ़ाई मिल सकता है, ऐसा अनुभव है मेरा मतलब।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा ये बताइए, कौन कौन से सब्जेक्ट के क्लासेस यहाँ पे आप करते हैं?
यहाँ उपेंद्र सर मैथ पढ़ाते हैं और Arun sir GK GS plus में जिसमें हिस्ट्री, भूगोल, ज्योग्राफी शायद सारा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं।
अच्छा, साइंस भी पढ़ाया जाता है?
हाँ यस, साइंस पढ़ाते हैं।
तो साइंस से एक क्वेश्चन है मेरा छोटा सा, ईस्ट में कौन सा विटामिन होता है?
यस।
ईस्ट सुने हैं?
हाँ।
तो ईस्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है?
बी ट्वेल्व, जिसका रासायनिक नाम बायो साइनोकोबालामिन है।
चलिए, बहुत बहुत अच्छी बात है और आपके द्वारा जवाब दिया गया। चलिए बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए। हम और आगे भी क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन आपसे भी लेंगे। क्या नाम हुआ सर आपका?
जी मनीष कुमार।
कहाँ से आते हैं?
जी सर गोवा से आते हैं।
गोह से आते हैं। अच्छा, कोचिंग संस्थान, आप grade up classes के स्टूडेंट हैं और अभी आप क्या तैयारी कर रहे हैं, मतलब किस चीज के लिए आप तैयारी कर रहे हैं?
जी। जी हम तो बिहार एसएससी में लगे हुए हैं और मैं जैसे यूपी पुलिस में कर रहे
नहीं, मैं लगे हुए हैं का मतलब नहीं समझ पाए।
जी मैं बिहार पुलिस का अभी तैयारी कर रहे हैं और माने कि बिहार एसएससी का तैयारी भी कर रहे हैं और यूपी पुलिस का भी तैयारी अभी चल रहा है।
अच्छा अच्छा
जो भी माने कि सिलेक्शन जो भी हो जाए।
अच्छा, गोवा में बहुत सारे कोचिंग संस्थान है, बहुत सारे अच्छे टीचर हैं, फिर grade up ही क्यों?
grade up में यहाँ देखने को मिलता है सर कि यहाँ जैसे माने कि समय पर जैसे जो माने कि एग्जाम के लेवल से जो एग्जाम में जो यहाँ क्वेश्चन जो पूछा जाता है उसके अनुसार यहाँ जो है से बच्चों को जो यहाँ पर प्रदान किया जाता है शिक्षा और माने कि इसी के चलते जो grade up जो है सब फेमस हो गया है।
अच्छा अच्छा grade up तो सच में फ़ेमस है, जैसा कि मैं भी जानता हूँ, grade up फ़ेमस भी है। लेकिन मेरा ये, मेरा एक सवाल छोटा सा ये है कि यहाँ तो देख रहे हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं और मुझे लगता है कि दिन भर में हज़ारों हज़ार की संख्या में छात्र लोग यहाँ पे आते हैं पढ़ने के लिए और कोचिंग संस्थान भी गोह में चल रहे हैं। लेकिन मैंने कई बार यहाँ पे नोटिस किया है कि grade up classes में अभी की डेट में पूरे गोह प्रखंड का ये सबसे उत्कृष्ट संस्थान है और यहाँ से बहुत सारे बच्चे भी निकले हैं, ऐसा मैंने सुना है। ठीक, तो आपका इसमें क्या कहना है?
जी, हम तो यही कह सकते हैं सर कि grade up संस्था जो है से जैसे एग्ज़ाम को देखते हुए यहाँ जो है से क्वेश्चन जो है से पढ़ाया जाता है और जो हर एग्ज़ाम जो जैसे क्वेश्चन जो पूछा जाता है यहाँ जैसे का यही इसी का जो है grade up जो है फ़ेमस हो रहा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए और भी जानने की कोशिश करेंगे, इधर भी है और लोग भी। हाँ, क्या नाम हुआ आपका?
पवन कुमार
पवन कुमार जी, कहाँ से आते हैं आप?
पिपरा है
पिपराही। यहाँ से लगभग कितना पड़ जाएगा आपका?
पाँच से छः किलोमीटर लगभग।
पाँच से छह किलोमीटर। तो इतना दूर पाँच से छह किलोमीटर, और भी स्टूडेंट हैं कोई आठ से दस किलोमीटर दूर से भी यहाँ पर क्लासेस करने आ रहे हैं।
जी।
मैं मुझे ऐसा पता चला है कि यहाँ पे बसेस में काफी दूर दूर से स्टूडेंट आते हैं और क्लास भी करते हैं।
जी आते हैं।
तो क्या आपको यहाँ पर क्या बेहतर लगता है? आप क्या मतलब इसमें क्या अलग, आप सभी कोचिंग संस्थान से क्या अलग इसमें पाते हैं?
यहाँ पे सब कुछ में बेस्ट है। रीजनिंग में अच्छा पढ़ाई होता है साथ में मैथ भी होता है एंड जी एस जी के जो अभी फ़िलहाल में जो जैसा क्वेश्चन का लेवल है वही यहाँ पे पढ़ाया जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो रीजनिंग और मैथ ये कौन पढ़ाते हैं?
उपेंद्र सर।
उपेंद्र सर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और मैं चाहूंगा कि आपसे मैं रीजनिंग और मैथ में तो चूंकि मुझे खुद मैथ उतना बढ़िया से नहीं आता है, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगा कि थोड़ा बहुत इस पे ही सवाल हो। मैथ आपको उपेंद्र सर पढ़ाते हैं। मैं एक सवाल है मेरा कि गणित के जनक के रूप में हम किनको जानते हैं, यानी who is the father of math?
Aryabhata.
Aryabhata. चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सिट डाउन, बैठ जाइए। चलिए, इधर भी है कुछ लोग, बहुत सारे छात्र एवं छात्राओं के चेहरों पे मैंने मुस्कान भी देख रहा हूँ कि काफी खुश नजर आ रहे हैं इधर। तो क्या नाम हुआ आपका? खड़े हो जाए।
धीरज कुमार।
धीरज कुमार, कहाँ घर हुआ आपका?
तुलसी बीघा।
तुलसी बिघा, गोह से ये साइड में है, है ना?
जी। एक किलोमीटर दूर है। जी।
तो तुलसी बिघा से आप आते हैं और आप grade up को किस आधार पर, माने किस तरह से देखते हैं, किस तरह से आप इस कोचिंग संस्थान को देखना चाहेंगे?
बहुत अच्छा लगता है यहाँ पढ़ने में। सर Arun sir बहुत जब अच्छा पढ़ाते हैं जी के जी एस और उपेंद्र सर मैथ बहुत ज़बरदस्त पढ़ाते हैं जो अच्छे अच्छे ट्रिकों से पढ़ाते हैं और मुझे बहुत समझ में आता है।
मतलब और टीचर जो है अच्छा नहीं पढ़ाते हैं?
नहीं मुझे इसी में अच्छा लगता है इसीलिए मैं आता हूँ।
अच्छा अच्छा, चलिए, एक छोटा सवाल है मेरा।
आप जो है मुझे ये बताएं कि मौलिक अधिकार का नाम सुने हैं?
जी।
तो मौलिक अधिकार कितने होते हैं?
सिक्स होते हैं।
सिक्स होते हैं। चलिए, बहुत good good good, sit down sit down. आपने देखा कि इस Coaching संस्थान के कई सारे स्टूडेंट्स को मैंने जो है खड़ा करके उनसे सवाल जवाब भी किया और स्टूडेंट्स के द्वारा बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट सामने आया है और इससे यह साबित होता है कि यहाँ के शिक्षकों के द्वारा यहाँ के छात्र एवं छात्राओं को बेहतर गाइडलाइन दिया जाता है। मैं पुनः एक बार जो है सर से एक जिनके बारे में अभी चर्चा हुआ, उपेंद्र सर, जो कि मैथ और रीजनिंग के बहुत ही अच्छे अच्छे शिक्षक के रूप में जाने जाते हैं, मैं उनसे भी कुछ सवाल करना चाहूंगा, तो आइए चलते हैं। उपेंद्र सर नमस्कार।
नमस्कार सर।
सर, मैंने अभी जो है बहुत छात्र छात्राओं से सवाल किया, उसमें आपका नाम कई बार आया, मैथ के लिए आपका नाम आया और सर का भी नाम जो है इसमें दर्ज है और बहुत सारे छात्र एवं छात्राएं जो है grade up classes को ही पसंद करते हैं।
जी जी।
तो आपकी नज़र में, यानी आप अपने संस्थान के बारे में क्या कहना चाहेंगे, आपके क्या विचार हैं?
मैं तो सर यही कहना चाहता हूँ कि मैं अपने छात्र छात्राओं के प्रति कोई ही मैथ या रीजनिंग हो उसको सरल ढंग से, सिंपल ढंग से बताने का काम करते हैं। और जहाँ तक हो हम भरपूर अभी भी कोशिश करते हैं कि कितनों भी कठिन से कठिन मैथ या रीजनिंग का प्रश्न हो, उसमें मैं बच्चों का इतना आसान तरीका से, इतना शॉर्ट सिंपल हो, जितना सिंपल हो सके हम मेहनत खुद को ही करते हैं और बच्चों के साथ में उसको करवाते हैं ताकि बच्चों को अधिक से अधिक समझ में आवे। कोई भी कठिन प्रश्न हो उसको शॉर्ट में जितना सिंपल हो, जितना छोटा में आंसर जल्दी ही सेकंडों में लाने का कोशिश करते हैं।
नहीं नहीं, वो वो तो मैं सर देख लिया, मैंने छात्राओं से और छात्रों से भी बात किया अभी, और मैंने सुना है सर कि यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट प्रीवियस ईयर के बहुत बहुत सारे रहे हैं, या जो कितने सालों से, लगभग कई सालों से आप यहाँ पे Coaching संस्थान चला रहे हैं और कई सारे छात्र एवं छात्राएं यहाँ से सफल होकर के विभिन्न क्षेत्रों में कार्यरत हैं, चाहे वो केंद्रीय नौकरियां हो या बिहार सरकार की कोई अपनी नौकरी है, या इसमें भी कई लोगों को आपने जो है एक उचित मार्गदर्शन देते हुए उनको एक दिशा देने का प्रयास किया है।
जी। जी जी। जी जी। जी।
तो अ, सर एक चीज और थोड़ा सा मैं कुछ स्टूडेंट्स का आप नाम लेना चाहें जहाँ जो यहाँ से प्रीवियस ईयर में गए हैं।
जी, मेरे यहाँ से तो हर क्षेत्र में सर जैसे कुछ न कुछ दो चार पाँच हर लड़कन जो से सिलेक्शन होता है। जैसे आज भोठाई का लड़का एक मनीष कुमार जो दरोगा बना है।
चलिए उसके लिए एक बार जोरदार तालियां बजाइए आप सभी।
और डरमा का एक डरमा का लड़की विजेता कुमारी एसएससी सीजीएल सर जैसे अभी जैसे कर्मचारी बनी है। और एक लोहड़ी का भी लड़का है सीजीएल को क्वालिफाई किया पिंटू कुमार। और न जाने स्टेट लेवल का एग्जाम कोई भी एग्जाम हो उसमें हमारे यहाँ से सर हर लड़कन जो से सिलेक्शन होता है। रिजल्ट तो सर जो है यहाँ से काफ़ी संख्या में आती है, लेकिन मेरिट लिस्ट फाइनल होते होते दो चार पाँच दस लड़कन जरूर जो से सिलेक्शन हर एग्जाम में होता है। तो मैं आने वाला और हमारे सहयोगी जो Arun sir हैं वो दोनों हम लोग जो से जी तोड़ बच्चों के प्रति मेहनत करते हैं। और जो भी जो से आगे जो एग्ज़ाम होती है उसका हम लोग प्रीवियस एनालिसिस जो से करवाते हैं, उसी पैटर्न पर जो से हम लोग पढ़ाते हैं बच्चों को। तो देखिए इसी आज हम लोग का जो मेहनत जो है से आज कामयाबी जो से साबित हुआ है सर। और आगे भी हम लोग कोशिश करेंगे।
सर ए, ए, सर रोकना चाहूंगा रोकना चाहूंगा।
जी।
एक बार जो है अपने इस संस्थान का लोकेशन जो है हमारे दर्शकों को शेयर करने का प्रयास करें।
जी, मेरे संस्थान का लोकेशन सर GOH चौक पीएनबी बैंक के दक्षिण साइड में अनिल फोटो स्टेट वाले गली में आगे सर गॉड पार्टिकल स्कूल है, जस्ट स्कूल के अपोजिट साइड में जो से है पश्चिम साइड में मेरा संस्थान grade up classes goh Aurangabad district में आज सर हम लोग करीब करीब जो से दस साल से चला रहे हैं इस संस्थान को। और दस दस साल में करीब करीब जो से मेरे यहाँ से सैकड़ों स्टूडेंट जो है से सिलेक्शन हुआ है सरकारी जॉब में। और मैं और मैं अपना जो सहयोगी जो मैं जीके जीएस का बादशाह के रूप में आज सर जो Arun sir जो जाने जाते हैं, हम लोग का ए, मतलब कि एक संकल्प ले लिए हैं, एक ए, मतलब कि एक यूनिट पर आ गए हैं कि हम लोग का मेहनत करना है वो भी बच्चों के प्रति पढ़ाई में। और विशेष रूप से आगे आने वाले जो जो भी जो एग्जाम होगा उसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है सर बच्चों का रिजल्ट दिलाने का कोशिश करेंगे पढ़ा करके।
अच्छा सर जो स्टूडेंट घर बैठ कर के तैयारी कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से या किसी भी माध्यम से क्लासेस की तैयारी करते हैं, उनके उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
और मैं विशेष सर वो तो बेस्ट है, जैसे एक ग्रुप होता है और एक ग्रुप में यदि जैसे आप तैयारी करते हैं तो वो तो बेस्ट है, समझ गए हमारा क्या जो से कमी है क्या कमी नहीं है, वो एक दूसरे से जो से कंपेयर किया जा सकता है। लेकिन ऐसे यदि अकेले हम जो से स्टडी करते हैं तो मेरा स्टडी में क्या कमी रह गया है, क्या जो से मेरा कमी जो से किस प्रकार के है उसको जो से हम अपने जी जी सर जी।
सामने आ, सामने आकर के ज्यादा बेहतर उसको कर पाएंगे। चलिए, बहुत बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हम लोगों को इतना अ, समय निकाल करके इन छात्रों के बीच में हम लोगों को मौका दिया कि हम अपनी अ, इन सवालों को आपके सामने रख सकें, इन छात्र छात्राओं से पूछ सकें। और बहुत सारे छात्र एवं छात्राएं जो भी हमारे इस चैनल को देख रहे हैं, उन सभी छात्र छात्राओं से भी गुजारिश करना चाहेंगे कि आप एक बार grade up classes में आकर के उपेंद्र सर से और सर से मिलने का प्रयास करें। और मुझे लगता है कि शिक्षा के क्षेत्र के ये हीरा और मोती की जोड़ी है, जो कि इस गोह प्रखंड के विभिन्न छात्रों एवं छात्राओं को गरीब से गरीब तबके के या अमीर से अमीर तबके के सभी वर्ग के छात्रों एवं छात्राओं को जो है आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, उनके उज्जवल भविष्य को बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आप तमाम दर्शकों से मैं पुनः गुजारिश करूंगा कि आप इस कोचिंग संस्थान में एक बार अवश्य पधारें और यहाँ पे सर के माध्यम से उनका जो ज्ञान है, उनका जो अनुभव है दस साल का, उसको लेने का प्रयास करें। ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं, ये अच्छी हैं, अपनी जगह पर अच्छी है, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो ऑनलाइन क्लासेस में शायद ही क्लियर नहीं हो पाती हैं, जिसकी वजह से ऑफलाइन क्लासेस से ही बेहतर आज भी लोगों को लगती है। और यही कारण है कि यहाँ पर हजारों हजार की संख्या में प्रतिदिन छात्र एवं छात्राएं शिफ्ट वाइज यहाँ पर पूरा दिन पढ़ाई करते हैं। और धन्य है सर कि आप लोग जो है, आपको सैल्यूट है कि आपके द्वारा उन बच्चों को एक उचित मार्गदर्शन मार्गदर्शन दिया जा रहा है, उनको एक नई दिशा दी जा रही है। उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आप दिन रात उनके लिए मेहनत कर रहे हैं। कहते हैं ना, गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देव महेश्वराय गुरुर साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री सदगुरुवे नमः। तो आपको मैं नमन करता हूं कि आप जो है आपके माध्यम से इन बच्चों को एक उज्जवल भविष्य प्राप्त हो रहा है। इन्हीं तमाम बातों के साथ मैं आप तमाम दर्शकों का पुनः एक बार धन्यवाद दूंगा कि आप हमारे इस चैनल के माध्यम से, हमारे इस वीडियो के माध्यम से अभी तक जुड़े रहे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अमित सिंह झूम टीवी के साथ। जय हिंद, जय भारत।